संजीर थाप शिवय सुक्ति धाम संतालां समितिकु सभावति अनिवा उनाँच श्रीमा बिजी थाप अमान विजला पजश्य र विशेश यह मंदिर को इस्तापना बारी बन्ना पर्दा निजी मंदिर को गुकुमार खरेल हां को मातापिता जोयली थापना बढू थापना बन्ना पर्दापना बन्ना पर्दा को इस्तापना पर विजला । अमरोली को बन्ना पाईलां। यो मंदिर संग संग यह हमरेवड उदेशियो तो इस विदास्तम पनी पर्शा बंदो शोजो तेसुशले करदा यह दोय वटा रूम पायरी गरीशति का तो विदास्तम पनेंथी आज 28 फरवरी ड़ी हजार 24 देखी 9 मार्च यो लगतार एघार दिन शम्म या निर चीवा महापुरान चंपन मेंगें बूर्म कहता बनी नहीं अच्ठा भाणे से लिपा हूं भी झाल सौनसे अन्य इस्थान उर वातथा विञ राजिस्थान उर-कामख्य वातब भिन्वन जय को सादुमाहराज में प्लाउची है आज़ उकलसीयात्रा वन्वाथ भभ्यरुग्न संपन्नगर रहू न उन नवपंडर शुरूद सुरूोगर बनेच्टों तरा यो अह दिन हरू जास्ते कार्यक्रम उद्द पुझ रहुपयारा करदों है कि अर्भदी कारयुक्त हाँअ कि लिकि असरे मझरण पुझ पुझ हालो होुआ чा, ने इक हेमाजल मुले असे हैं ढेपन आएका रहा है कहता प्व göst शेमए प्राव खाव थार ट्राव मान्ने अर शेयरदें को ज्डाव देखी ग। तरह तीन वर्ष सम्म श्रिमत भागत पुद्धाया ने गरे ऑट यह रई र्यू सिव पुद्धाया प्रथम वर्षण होई हो इस्वा है तरह्या कि पेस्ट में, विश्दर। प्रक्यात्स संगीत गुरू प्रदीप्षा वहां को तोली एक तारिक आउने हैं तोली नहीं है यह मालिंगु लिएक वहां संगीति क्लॉफ भूत्ति गुरू पनी तारिक आड तारिक वहार लिगने आउने हैं तोली विदे वदमताम पुजा कमिटी लापनी भजन को निवेधन करें चाहां बने यहनी इरो गींग शाय मंदली पनी आउने चाहां प्रहिपनीशन वेता वर्शिंग्स प्राइपनली दिल्ग हरुपनीशन परसेपरो उसको गुरूप छो उपनी भोली को शोड़ी देडियों नावने शोड़ी चैने को अधिक अधिक तहां बटा जाजरी हो जाजरी रायो कोला स्यात्रा चैया मंदिर वाट अब यही के शन। रायो कोला स्यात्रा आमिनीकाल देनलाइ में देशनको फिलाइप गुंडें राया हृए वाट जलैंप शीद्धित्यौ मतमील भाट ब्याट भाट पा है खुलाई बड़ा फेरी यहां राइट लिये पजी ओर आलो स्वांति कोल्यानो रुब आयरा यो इस्टोडियम पो गेत्ना पुक्छां। त्यां बड़ा इस्टोडियम पो गोर्खा इस्टोडियम पो गेत्ना पुक्राप पुछां। यह मंदिर सिद्धनाता जां भित्र गुफा भित्र दाये कि देवी को आमिले दर्शन गरेरा आयों। यसलाई मैले काई चुने अनुसार के इतियास एर्दा खेरी आतिम ताहिले पनी यही गुफा भित्र बशेरा देवी को आरा जहना करेगो। आमिले पाये काथियों। यहां भित्र जांदा खेरी मनमा एकदम ही शकारात्मक एवडा उर्जा आउने। यहां एतिरों भैडमा एति इनेर आयेोять शक्तियों। अब जुन कामिती की संगां, आम रोटा बार्ता बयानुसार, समिक्च्या बयानुसार, आमी लेटी केवल ज्यान मुलक ढंग भाता, यस यज्यलाई संपाधन गर्न गईरा एको कुरा आरू पनी अजुर एरलाई जानकारी गराओ दै अन्या दिवेत कारेक्रा मेरूमा अजुर एरू सप्पई जती पनी दर्शक महानु वाब एरू उनुँँच सबैको उपस्तिती उनेच सबैले आयर सीव पूराण वित्र रहेकाती तथा एरूलाई स्रवन गरेर आपनो यह भौतिक सरेरलाई पुरुनार्थ दिन उनेच वनने पनी कामना यस च्यानल को माध्यम बाता गर्देई गर्देई मापना ब्रह्मरूत विभाड़ी एरूलाई यहीं विश्राम गर्दाचु हर हर महादेर मेरो परिचाए अब यरदा खेरी मेरो घर्देई नेपाल जापाजिल्लामा अजुरेरू सतक्ति धाम पुगन उन्चा बने कर्देई माही मन करकारी माही नदी दखी आख किलो मिटर उत्तर-तर पजादा खेरी यहीं विश्रामा से नेपाल गर्देई श्राम आमिले तियां 2000 भंदा धेरैं गाई अरूलाईची जो ब्रिद्ध अशहाय रोगी जो ची यो नेपाल को बंचार भायो ते सेगर पंजाब गुजरात अरियाना दाट नेपाल को बंचार हो दई कलकत्ता को बदसालामा पुर्याईने ती गाई अरूलाईची ती पापी अरू सब्सक्राइब को प्रणाम हरार मादेव सभी बक्तत लोगो और पहला जुग्या साथ का ये रहा कि ये सिव महापुरान के अंतरगत सुक्ष्म शब्दों के अंतरगत है सिव नाम कल्यान का और कथा नाम समवाद या सरवन कीर्तन का इसी के द्वारा संसार जगत का है और संपुर्ण पर निजी हितों में और सब के परहित के दिनी भी ये कल्यानकारी कथा होती है जिसमें कहते है कि कणकण में शंकर ज्याप जो प्रश्ण है कि विसेयों को जोड़ते हुए विज्ञान दोरों से यह आं स्मृति M kale पता है अभी तक जो कि लाकों की जो भी कथा है या जो भी कोई हिस्ट्री है वह हमारे दिमाग में अभी तक बिस्त्रित सेव जो उसको पुलते ग्यान और जिस चीज़ को मलब रख करके भूल गई और वापिस हमें मिल रही है किसी भी आवस्ता के तरगत और उसका अनुवा मिल रही है उसको विज्ञान कहते हैं और यह सबसे बड़ा रिसर्थ सेंटर है हमारी सिक्षा का वेदित का पुराणों का सभी प्रकार के मंत्र यंत्र के सरीर मध्यम से तीनों प्रकार के जो भी जूपिटर पावर हमारे मध्यम इसका समस्त्रक लियानकारी कलस्ट पूजा की जाती है जिसमें धन्मंत्री आयुर्वेट एवं अवबृतिस्तान इत्यादी के कलसों का पूजा नर्तन करते हैं उसके अंतरगात आजगल के विसर्थ में अंज्य से करते हैं कि हम लकड़ी पर गोबर पर बरफ पर लोहे पर मिठी तर सब जगे हमारा जो कथा में आते हैं मांधाता जिनका सर इतना विस्त्रित था कि उस समय उनको प्यास लगी तो उस जल को पीने मत्र से पुरुष ने भी गर्व धारन किया इस पर आजबी विज्ञान वह तक्कित है तो इस प्रकार की ओसभियां एवं सब प्रकार की सक्टियां समाईत दि कलस्कों हमारे किसी पवित्र स्थान से या देवी के स्थान से कोई जो कथा या मंदिर का प्रतिष्टा प्रांगन होता है उसमें वहां से जल को लेकर के पूरुष किया जाता है और समाहित भाव में जब यह पुर्णत कथा का विवोतन या पुरुनावती होगी उसी जल क पाववरित्स्थान सब करके हम थैसब फल प्राप्ति करेंगे बोलिए हर हर अखाडा मानिए विश्याग्ति जो है मेरा जनमस्थान है तीन दिव्यमंदिरों के प्रेंगल के मद्या है जिसमें महाबार्ट काली इन्यूदि के बरबरीक जो हुए है जुनको आज श्याम के नाम से जानते हैं दूसरे स्री राम भक्त हनुमान जो सालासर में विराजमा है और तीसरी सक्ती जो बावन पीठों में साकंबरी नाम की है रुद्रों बर्मानी के शुरूप में उस्ट्रेंगल में पतास किलोमेटर के अंतरगत तूरू और आज के सनातन का सबसे बड़ा विस्तार करने वाली गीता प्रेश गोरकपुर जहां के हनुमान परसाजी प दाजलिंग की इस परातक स्थिति के अंतरगत तो यह सा लग रहा है कि यह सानातन की पुर्ण सरीता ही नहीं ठागर का पूरा प्रावाइद समकरण हो रहा है जिसमें समपूर्ण धरातल है वह इस तृष्टी से जुड़ेगा और यहीं सी धर्म का अगाज हो रहा है यह